Vande Mataram Learning Of The Day series 24। आज का लर्निंग है, परमात्मा है तो कहाँ है? दोस्तों, आज के लर्निंग में ट्विस्ट है, अतः अंत तक देखें। शायद आप सोच रहे हो ऐसा ना हो, ऐसा भी हो सकता है। अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब या फेसबुक पेज लाइक नहीं किया है तो प्लीज तुरंत करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लर्निंग। एक छह साल का छोटा सा बच्चा अक्सर परमात्मा से मिलने की जिद किया करता था। उसकी चाहत थी कि एक समय की रोटी वो परमात्मा के साथ बैठकर खाए। एक दिन उसने थैली में पांच छह रोटियां रखी और परमात्मा को ढूंढने के लिए निकल पड़ा। चलते चलते वो बहुत दूर निकल गया। शाम का समय था। उसने देखा नदी तट पर एक बूढ़ा बुजुर्ग बैठा है और ऐसा लग रहा था कि उसी के इंतजार में बैठा हो। वह छह साल का मासूम बालक बुजुर्ग के पास जाकर बैठ गया। अपने थैली में से रोटी निकाली और खाने लग गया। उसने अपनी रोटी वाला हाथ बुजुर्ग की ओर बढ़ाया और मुस्कुराते देखने लगा। बुजुर्ग ने रोटी ली। उसके चेहरे पर अजीब सी खुशी आ गई। आंखों में खुशी के आंसू भी थे। बच्चा बुजुर्ग को देखे जा रहा था। जब बुजुर्ग ने एक रोटी खा ली, बच्चे ने एक और रोटी दे दी। बुजुर्ग बहुत खुश था और बच्चा भी खुश था। दोनों ने एक दूसरे के साथ बहुत प्यार और स्नेह के पल बिताए। जब रात होने लगी तो बच्चा इजाजत लेकर घर की ओर चलने लगा। वह बार बार पीछे देखता, तब उसे पता चला कि वह बूढ़ा उसकी ओर देख रहा है। जब बच्चा घर पहुंचा तब मां ने बच्चे को देखकर जोर से गले लगा लिया। बच्चा बहुत खुश हुआ। मां ने बच्चे को इतना खुश पहली बार देखा था। मां ने बच्चे से खुशी का कारण पूछा, तब बच्चे ने बताया, मां आज मैं परमात्मा से मिलकर रोटी खाया। आपको पता है उन्होंने भी मेरी रोटी खाई। माँ, परमात्मा अब बूढ़े हो गए हैं, मैं आज बहुत खुश हूँ। दूसरी तरफ बुजुर्ग भी अपने गांव जा पहुंचा। गांव वालों ने देखा बूढ़ा बहुत खुश है। किसी ने उनको इतना खुश होने का कारण पूछा। बूढ़ा बोला, मैं दो दिन से नदी के तट पर भूखा अकेला बैठा था। मुझे पता था परमात्मा आएंगे और मुझे खाना खिलाएंगे। आज भगवान आए और उन्होंने मेरे साथ बैठकर रोटी भी खाई। मुझे प्यार से अपने हाथों से रोटी खिलाई। उन्होंने मेरी तरफ प्यार से देखा और गले भी लगाया। परमात्मा बहुत ही मासूम है, बच्चे की तरह दिखते हैं।
दोस्तों, इस कहानी का अर्थ बहुत ही गहरा है। असल में बात सिर्फ़ इतनी है कि दोनों के दिल में परमात्मा के लिए प्यार बहुत सच्चा है और परमात्मा ने दोनों को एक दूसरे के लिए भेज दिया। आज का चिंतन, क्या हम अपने आप को इतना बड़ा समझने लगे हैं कि हमें दूसरों में अच्छाई दिखाई नहीं दे रही है? क्या हम सदैव अपने आप में एक बालक तथा निष्पाप भाव बनाए रख सकते हैं? एक विशेष अनुरोध है, अब कोरोना के साथ जीना है तो खुशी से कैसे जी सकते हैं? अगर किसी को कोरोना पॉजिटिव आता है तो तब पूरे परिवार को और उस व्यक्ति को क्या करना चाहिए? परिवार के साथ चर्चा करें। हमारे घर मेहमानों की आवाजाही प्लीज़ बंद करें। अत्यावश्यक हो तो सैनिटाइजर का इस्तेमाल ज़रूर करें। आपको आज का लर्निंग कैसा लगा? कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें और अपनों के साथ व्हाट्सएप ग्रुप में ज़रूर शेयर करें। आपका मित्र श्रीनिवास, शिक्षक सूरत, धन्यवाद। जय हिंद।